Hello friends, welcome to editorialanalysis by Simplified Civil Services. आज 7 दिसंबर को टोटल तीन आर्टिकल डिस्कस करेंगे। फर्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा वो है मल्टी डायमेंशन पॉवर्टी इंडेक्स के बारे में। जो रिसेंट डेटा आया है उसको काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया है इस आर्टिकल में। द हिंदू में आर्टिकल है MP index reduction under the NDA is flawed. Next article जो डिस्कस करेंगे वो है the role of the special inquiry committee of parliament. ये आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्री और मेंस पर्सपेक्टिव से। महुआ मोइत्रा जो कंट्रोवर्सी हुई है कैश फॉर क्यूरी स्कैंडल, उसके बारे में आर्टिकल है और बहुत अच्छा आर्टिकल है, आप लोग ज़रूर अच्छे से सुनिए। जो लास्ट आर्टिकल है वो भी आज का बहुत इंपॉर्टेंट है प्री पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा। Chandrayaan 3 propulsion module retraces steps to earth orbit, why it matters. ठीक है, जो प्रपोर्शन मॉड्यूल था पीएम वो अर्थ में दोबारा आ गया है। मून तक पहुंचा था, उसने मून पर जो, अ, लैंडर मॉड्यूल है उसको रिलीज़ किया, डिटैच किया और वापस अर्थ पर आ चुका है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें शेप के बारे में जानेंगे, शेप इंस्ट्रूमेंट क्या है, प्लीज़ इसको अच्छे से पढ़िएगा। अगर आप लोगों को हमारा को-, अ, कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लोग लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। आइए शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है multi dimensional poverty index reduction under the NDA is flawed. ये आर्टिकल द हिंदू में आया है। जी एस टू मेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी मेंस में मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के बारे में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आपको नेशनल लेवल पर जो multi dimensional poverty index develop किया गया है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उससे रिलेटेड इश्यूज़ के बारे में बात की जा सकती है। इस आर्टिकल में हम जो नेशनल एम पी आई है, जो नीति आयोग के द्वारा बनाया गया है, उससे रिलेटेड इश्यूज़ के बारे में बातचीत करेंगे और क्यों जो नंबर्स आए हैं वो फ्लॉड हैं, जितना दिखाया जा रहा है पॉवर्टी रिडक्शन, क्या उतना पॉवर्टी रिडक्शन हुआ है, उसके बारे में इस आर्टिकल में बातचीत की गई है। सबसे पहले मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स क्या है ये समझ लेते हैं, प्री एस्पेक्ट कवर कर लेते हैं। ठीक है, तो ग्लोबल एम पी आई कौन रिलीज़ करता है? UNDP plus Oxford poverty and human development initiative, इनके द्वारा ये जो ग्लोबल एम पी आई है वो रिलीज़ किया जाता है। और जो इंडिया, इंडियनाइज वर्जन है, ठीक है, इंडिजनाइज वर्जन है वो कौन करता है? नीति आयोग। ठीक, ये सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी पता होगी। डायमेंशंस ऑफ पॉवर्टी देख लेते हैं एमपीआई के अंदर। फर्स्ट है हेल्थ, उसका वेटेज कितना है? 1/3। एजुकेशन, उसका वेटेज कितना है? 1/3। लिविंग स्टैंडर्ड का कितना है? 1/3। मतलब सबके इक्वल वेटेजेस हैं, ये याद रखना है आपको। अब हमने हेल्थ में भी डिवीजन किया हुआ है। हेल्थ में देखें तो चाइल्ड मॉर्टेलिटी और न्यूट्रिशन दो चीज़ों में डिवाइड किया है हेल्थ को। दोनों का वेटेज कितना कितना है? 1/6 1/6, दोनों को सम करोगे तो 1/3 आ जाएगा। ठीक, ये हेल्थ का हो गया। अब एजुकेशन में भी हमने एजुकेशन में कैसे एस्टिमेट किया है, ईयर्स ऑफ स्कूलिंग को कैलकुलेट किया जाए, स्कूल अटेंडेंस को कैलकुलेट किया जाए, 1616 में डिवाइड किया है वेटेजेस। लिविंग स्टैंडर्ड की बात कर लेते हैं, ये भी ओवरऑल 1/3 है।
इसमें टोटल छः हैं जो डायमेंशंस हैं, वो हैं cooking fuel, sanitation, drinking water, housing, electricity and asset. ये टोटल कितने हो गए? सिक्स। ठीक है, ये क्या है? लिविंग स्टैंडर्ड मेजर कर रहे हैं। इसका अगर टोटल करोगे तो सबका टोटल 118, 118, 118, 118, 118 करेंगे तो वन बाई थ्री आ जाएगा। ठीक, तो ये हमारा क्या है? इंडिकेटर्स हैं और ये आपको पता होना चाहिए। नेशनल जो नेशनल एम पी आई है, है ना, नेशनल वाली, उसमें कुछ चेंजेस किए गए हैं। क्या चेंजेस किए हैं? जैसे हेल्थ में एक और जो है डायमेंशन है वो क्या है? मैटरनल हेल्थ। ठीक, और चाइल्ड मोर्टेलिटी का जो वेटेज है वो वन ट्वेल्थ है और मैटरनल हेल्थ का जो वेटेज है वो वन ट्वेल्थ है। दोनों का ऐड करेंगे तो वन सिक्स आ जाएगा, जो कि इसके बराबर होगा। ठीक, तो ये याद रखना है इस आपको कि हेल्थ में एक और जो है ऐड किया गया है उसका क्या नाम है? Maternal health. National MPI की बात यहाँ की जा रही है। एजुकेशन में कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं। लिविंग स्टैंडर्ड में भी एक और ऐड किया है, वो है बैंक अकाउंट। चूँकि बैंक अकाउंट ऐड किया गया है तो ये 118 होने की जगह सारे के सारे कितने हो गए? वन बाय ट्वेंटी वन। जब वन बाय ट्वेंटी वन करोगे तो कितना आ जाएगा? Seven upon twenty one, divide करोगे तो वन बाय थ्री। ठीक है, तो सारे के वेटेजेस वन बाय ट्वेंटी वन हो जाएंगे, लेकिन सबके वेटेजेस इक्वल ही होंगे। ठीक, इसमें सिर्फ एक ऐड किया है बैंक अकाउंट, इसको याद रखना है बैंक अकाउंट और दूसरा मैटरनल हेल्थ। ये दो जो इंडिकेटर्स हैं एक्स्ट्रा ऐड किए गए हैं, ये दोनों आपको याद रखना है। ये यूपीएससी प्री में आपको पूछे जा सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोनों के बीच में डिफरेंस में सिर्फ ये दो इंडिकेटर हैं जो ऐड किए गए हैं। होपफुली ये चीज़ें आपको समझ में आ गई है। अब आर्टिकल शुरू करते हैं। आर्टिकल एक कोटेशन से चालू किया गया है। ये कोटेशन आप लिख लो, ऐसे कोटेशन आपको यूपीएससी के ऐसे में काम आएंगे और ऐसे कोटेशन पे आपको यूपीएससी ऐसे भी पूछ लेता है। ठीक है, फिलोसॉफिकल एसेज जो आते हैं वो भी ऐसे टाइप के कोटेशन पे ही आते हैं। शुरू करते हैं। पॉवर्टी के बारे में कोटेशन है। Poverty is a great enemy to human happiness. It certainly destroy liberty and it makes some virtues impracticable and others extremely difficult. ठीक है, तो पॉवर्टी की बात की जा रही है। सबसे बड़ा ह्यूमन हैप्पीनेस का जो एनिमी है वो क्या है? पॉवर्टी है। ठीक है, कोटेशन आप लिख लीजिएगा। नेक्स्ट है एमपीआई स्टोरी। यहाँ पर हमें नोबेल लॉरिएट अमर्त्य सेन जी की कैपेबिलिटी थ्योरी के बारे में बात की गई है। कैपेबिलिटी थ्योरी पॉवर्टी एस्टिमेट करने का एक तरीका था जो कि अमर्त्य सेन द्वारा प्रिपेयर किया गया था, बनाया गया था, डेवलप किया गया था। ठीक है, तो ये चीज़ें कैपेबिलिटी थ्योरी के बारे में हम जानते हैं ऑलरेडी। दो चीज़ों पर डिपेंड करती है, कैपेबिलिटीज़ पे और दूसरा फंक्शनिंग पे। ठीक है, तो कैपेबिलिटी क्या है? कैपेबिलिटीज़ बेसिकली, अ, एबिलिटी है to do this and that in a free and fair environment, और फंक्शनिंग क्या रिफ्लेक्ट करता है? अचीवमेंट। ठीक है, एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, an ability to live a healthy life. An ability to live an healthy life, ये क्या है? कैपेबिलिटी है।
और फंक्शनिंग क्या है? लिव अ हेल्दी लाइफ। तो हमारा अचीवमेंट क्या होगा? हेल्दी लाइफ जीना। उसके, उसके लिए हमें कैपेबिलिटी की ज़रूरत होगी, एबिलिटी की ज़रूरत होगी कि हम हेल्दी लाइफ जी सकें, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप बहुत ज़्यादा इनकम कमा रहे हैं, है ना, आप बहुत ही अफ्लुएंट फैमिली से बिलोंग करते हैं तो आप जो है हेल्दी लाइफ जी रहे हो। हो सकता है आपको ओबेसिटी हो या फिर आपको नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेज हो जाएं, आप इससे वनरेबल रहेंगे, तो इस, इस सूरत में आप जो है हेल्दी लाइफ जी पाएंगे क्या? नहीं। तो यहाँ पर पॉवर्टी को ब्रॉ-, बहुत ही ब्रॉडर कॉन्सेप्ट बना के दिखाया गया है। इवन रिच पीपल जो हेल्दी लाइफ जीना चाहते हैं वो भी नहीं जी पा रहे हैं, तो इस इंडिकेटर के हिसाब से लोग जो है पुअर होंगे। जो रिच लोग हैं वो भी यहाँ पर पुअर दिखाए जा रहे हैं। So it's a very broader concept, है ना, वो कैपेबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है और फंक्शनिंग को अ-, क्या करने के ऊपर, अचीव करने के ऊपर। लोगों को इतनी कैपेबिलिटी दो कि वो फंक्शनिंग को अचीव कर सकें, तभी लोग पुअर नहीं कहलाएंगे। होपफुली आपको कैपेबिलिटी थ्योरी समझ में आ गई होगी। अब एम पी आई स्टोरी की बात करते हैं। Astonishingly, the MPI 2023 estimates show a near halving of India's national MPI value and a decline from 24.85% to 14.96% between 2015-16 and 2019-21. This, this reduction of 9.89% point implies that 135.5 million people have exited poverty between 2015-16 and 2019 से 21। ठीक है, तो यहाँ पर एमपीआई का जो डेटा है उसके बारे में बातचीत की जा रही है, जो कि एस्टिमेट किया गया था नेशनल एमपीआई डेटा किस किस पीरियड के बीच में, 2015-16 से 2019-21 के बीच। ठीक, यहाँ से हमने डेटा निकाला, एस्टिमेट किया, तो पॉवर्टी रिडक्शन कितना परसेंट हो रहा है? मल्टी डायमेंशन पॉवर्टी इंडेक्स पहले 24% था, अब कितना हो गया? 14.96%। टोटल रिडक्शन कितना है? 9.89%। इसका मतलब कितने लोग पॉवर्टी से बाहर आ, आ गए हैं, अपलिफ्टमेंट ऑफ हो गया है लोगों का one thirty five point five million लोग। ठीक है, इसी डेटा को क्या कहा जा रहा है? फ्लॉ डेटा कहा जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि ये ओवर एस्टिमेशन है, ये डेटा जो आया है एस्टिमेट करके वो गलत है एनडीए सरकार में। ठीक है, इसके रीजंस हैं, उनके बारे में अब बात करेंगे। पहला रीज़न क्या है? फर्स्ट रीज़न है the MPI relies upon national family health survey NFHS 4 and 5 which are not detail enough for its estimation. तो पहला क्या है, एनएफएचएस के ऊपर ये डेटा जो है एस्टिमेट किया गया है। ठीक है, एनएफएचएस का जो डेटा आया था उसी डेटा से हमने एमपीआई को एस्टिमेट किया, लेकिन एम, एनएचएफएस का जो डेटा है वो खुद ही डिटेल नहीं है। उसी जो डेटा खुद ही रिलायबल नहीं है, जो डिटेल नहीं है, उस डेटा से अगर आप कोई भी चीज़ एस्टिमेट करोगे तो वो रिलायबल हो सकती है क्या? नहीं हो सकती है। Moreover NFHS is blocked as its estimate of open defecation contradicted exaggerated official claim of its complete elimination. In fact an eminent demographer which led the Who led the N F H S five was suspended. ठीक है, सरकार ने ही कहा था एन एफ एच एस फाइव का जो डेटा है वो रिलायबल नहीं है, उसका डेटा ब्लॉक कर दिया था। क्यों कर दिया था? क्योंकि एन एफ एच एस फाइव का डेटा के हिसाब से ओपन डेफिकेशन पूरी तरीके से अचीव नहीं हुआ था, सेवेंटी एट्टी परसेंट के आसपास अचीव हुआ था, अभी भी बीस परसेंट लोग ओपन डेफिकेशन जो है ओपन में डेफिकेट कर रहे थे। लेकिन सरकार ने क्लेम कर दिया था कि ओपन डेफिकेशन फ्री हो चुका है पूरा देश, अब कोई बाहर जाके है ना, अ, खुले में शौच नहीं कर रहा है, तो ओपन डेफिकेशन फ्री सरकार ने क्लेम कर दिया। दोनों डेटा कॉन्ट्राडिक्टरी थे, तो एन एफ एच एस फाइव के डेटा को सरकार ने बोला अनरिलायबल है, इसे ब्लॉक कर दिया गया। इवन एमिनेंट डेमोग्राफर जो इसे लेड कर रहे थे एन एफ एच एस फाइव को, उन्हें भी सस्पेंड कर दिया गया। तो वो डेटा जिसे सरकार शुरुआत में नहीं मान रही थी, वही डेटा से अब एस्टिमेट किया गया और पॉवर्टी निकाली गई और उससे पॉवर्टी इतनी कम हो रही, तो सरकार एकदम अपना सीना चौड़ा करके बोल रही देखो हमारी सरकार में पॉवर्टी से लोग बाहर आए हैं। ठीक है, तो इस डेटा पे आप रिलाई नहीं कर सकते, पहला रीज़न ये दिया जा रहा है। दूसरा क्या है, कोविड नाइन्टीन। इसमें कोविड नाइन्टीन का पीरियड इंक्लूड किया गया है। कोविड नाइन्टीन पीरियड में मिलियंस पीपल ने अपनी लाइवलीहुड को लॉस्ट कर दिया, पहला रीज़न। दूसरा, हज़ारों लोग मारे गए। थर्ड रीज़न जो है, जो ट्रीटमेंट की कॉस्ट थी वो इतनी ज़्यादा हाई थी क्योंकि पब्लिक सेक्टर जो था, हेल्थ, पब्लिक हेल्थ सेक्टर, वो तो ऑलरेडी स्ट्रेस्ड हो चुका था। प्राइवेट सेक्टर में जो कॉस्ट ऑफ ट्रीटमेंट थी वो लाखों में थी, लोगों के घर चले गए, लोगों की फैमिली उजड़ गई। उसके बाद कई लोगों ने कमिट कर लिया सुसाइड क्योंकि उनकी हालत फाइनेंशियली पूरी ख़राब हो चुकी थी। तो कई लोग पॉवर्टी में आए हैं, middle class, lower middle class से पॉवर्टी में पुअर बने हैं, और यहाँ पर डेटा दिखाया जा रहा है कि पॉवर्टी से लोग इतने सारे बाहर हो गए। इवन बढ़ना चाहिए पॉवर्टी, लेकिन पॉवर्टी कम होती दिखाई दे रही है। इकॉनमी की बात करें तो इकॉनमी भी बहुत स्ट्रगल कर रही थी इंडिया की, अभी रिसेंटली जाके इकॉनमी थोड़ी बेहतर हुई है, लेकिन जब डेटा लिया गया तो उस समय इकॉनमी तो नेगेटिव पे थी। तो ये जो एस्टिमेशन है ये बेसिकली क्या है, फ्लॉड है। इसका दूसरा रीज़न क्या होगा, कोविड नाइन्टीन। ठीक, अब बात करते हैं जो हमारे तीन राइटर हैं उन्होंने खुद का जो है एस्टिमेशन किया है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स का, और उसकी जो वैल्यू आई है वो कहीं ज़्यादा कम है। देखते हैं उन्होंने क्या किया है, उन्होंने कोवेरिएट्स पे फोकस किया है। ठीक है, our recent analyst focus on covariates of MPI that include per capita state income, its square, share of criminal among state MPs, share of urban population, health and education expenditure and unobserved state fixed effect. Example, how progressive a state is. ठीक है, if we compare elasticity of MPI with respect to each covariate, that is proportionate change in MPI due to proportionate change in covariate such as state per capita income, the largest reduction in MPI is due to higher state per capita income. इन लोगों ने क्या किया, जो एमपीआई का डेटा था, ठीक है, उसके हिसाब से कई सारे छोटे-छोटे है ना डायमेंशंस लिए, कोवेरिएट्स लिए, है ना, अलग-अलग वेरी, अ, क्या लिए, इंडिकेटर लिए। अलग अलग इंडिकेटर में इन्होंने क्या क्या लिया, जैसे कि स्टेट पर कैपिटा लिया और इसके अलावा हेल्थ एंड एजुकेशन एक्सपेंडिचर लिया, शेयर ऑफ अर्बन पॉपुलेशन लिया, share of criminal among state MPs लिया, और इससे देखा कि एमपीआई पे इन सारी चीज़ों का क्या असर पड़ रहा है। ठीक है, तो बेसिकली क्या किया गया, अगर स्टेट का पर कैपिटा इनकम बढ़ रहा है तो एमपीआई पे क्या असर पड़ेगा, एमपीआई कम होगा, इसका मतलब पॉवर्टी कम होगी। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा रिडक्शन जो है एमपीआई का अगर इन लोगों के डेटा से आया है तो वो किससे आया है, स्टेट पर कैपिटा इनकम से आया है। ठीक है, ऐसा होना चाहिए। अब इन लोगों ने ये सारी चीज़ें की तो क्या पाया कि इनकम तो बहुत डिक्रीज़ हुई है ड्रास्टिकली, है ना। स्टेट पर कैपिटा इनकम अगर आप कैलकुलेट करोगे पिछले कुछ समय में तो स्टेट पर कैपिटा इनकम कम हुई है। क्यों? क्योंकि कोविड है, तो एमपीआई को बढ़ना चाहिए था, ठीक, लेकिन एमपीआई तो बहुत कम हो गया है। तो पहला जो इश्यूज़ इनके इसमें आ रहा है कि इन लोगों ने जो कोवेरिएट्स को एस्टिमेट किया और उससे देखा कि एमपीआई कितना प्रपोर्शन बढ़ रहा है या कम हो रहा है, तो पहला जो था स्टेट पर कैपिटा इनकम, उसके हिसाब से इन लोगों ने कैलकुलेट कैलकुलेट किया कि स्टेट पर कैपिटा इनकम तो कम हुई है तो एमपीआई बढ़ना चाहिए। ठीक, नेक्स्ट क्या था, next in order of importance is urban location. A one percent increase in urban location result in a ninety point nine percent increase in MPI. This is not surprising as rural urban migration is associated with growth of slum and some sub living sub human living condition. ठीक है, तो इन लोगों ने नेक्स्ट क्या लिया, इंडिकेटर अर्बन लोकेशन लिया। ठीक है, अगर एक परसेंट अर्बन लोकेशन बढ़ रहा है तो एमपीआई बढ़ेगा, कम नहीं होगा। एमपीआई मतलब पॉवर्टी बढ़ेगी। क्यों बढ़ेगी? क्योंकि वन परसेंट अर्बन लोकेशन बढ़ने का मतलब है कि वहाँ पर जो अर्बन माइग्रेशन है वो बढ़ रहा है, और माइग्रेशन बढ़ रहा है तो वो किससे एसोसिएटेड होता है, स्लम से एसोसिएटेड होता है। और स्लम में स्लम से एसोसिएट हो रहा है, इसका मतलब जो पॉवर्टी इंडेक्स है वो और बढ़ रहा है, पॉवर्टी और बढ़ रही है, स्लम की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है, तो वहाँ रहने वाले लोगों की हालत भी ख़राब हो रही है। ठीक, तो यहाँ पर भी अगर देखें अर्बन लोकेशन की बात करें तो अर्बन लोकेशन भी बढ़ी है पिछले कुछ सालों में, उस हिसाब से एमपीआई हाइक होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए। तो ये सारे रीजंस बता रहे हैं कि एमपीआई जो है बढ़ना चाहिए था, उल्टा एमपीआई इतना ज़्यादा कम हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं, however reverse migration during COVID nineteen may explain why the effect on MPI is less than proportionate. ये कह रहे हैं कि जो रिवर्स माइग्रेशन हुआ है, ठीक है, शहर से अर्बन टू रूरल एरिया में, अर्बन टू रूरल एरिया में जब भी जाएंगे तो स्लम से लोग कहाँ जाएंगे, बेहतर स्थिति में जाएंगे, तो यहाँ पर लोग पॉवर्टी से बाहर आ रहे हैं, तो एमपीआई इस हिसाब से क्या होगा, कम होगा। ठीक है, यहाँ पर क्या हुआ है, कोविड के इम्पैक्ट की बात की जा रही है, अर्बन प्रपोर्शन बढ़ा ज़रूर, लेकिन बहुत सारे लोग रिवर्स माइग्रेशन के थ्रू घर गए, तो एमपीआई बढ़ने की जगह ओवरऑल एमपीआई क्या हुआ, कम हुआ। ठीक, तो दूसरा पॉइंट ये है।
Both healthcare and education expenditure are associated with lower MPI. The elasticity of latter is higher, implying that 1% increase in latter reduces MPI more than same increase in the former. ठीक है, अब हेल्थ केयर और एजुकेशन एक्सपेंडिचर के बारे में बात करते हैं। अगर हेल्थ केयर एक्सपेंडिचर और एजुकेशन एक्सपेंडिचर बढ़ता है, ठीक है, तो क्या होता है, एमपीआई कम होता है, मतलब पॉवर्टी कम होती है। लेकिन एजुकेशन एक्सपेंडिचर थोड़ा सा बढ़ेगा तो एमपीआई बहुत ज़्यादा कम होगा, हेल्थ एक्सपेंडिचर ज़्यादा भी बढ़ेगा तो एमपीआई उतना कम नहीं होगा। ऐसा ये आर्टिकल में बात की गई है। इसका मतलब क्या है, अगर एजुकेशन एक्सपेंडिचर कम होता है तो एमपीआई कहीं ज़्यादा कम होगा, इवन हेल्थ एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ भी जाए तब भी एमपीआई ओवरऑल स्पाइक ही होगा। और ऐसा ही हुआ है अकॉर्डिंग टू एस्टिमेट इन लोगों के। एजुकेशन एक्सपेंडिचर काफ़ी कम हुआ है पिछले दो तीन चार सालों में, जब एस्टिमेशन किया गया था कोविड टाइम पे। हालांकि हेल्थ एक्सपेंडिचर उस समय काफ़ी ज़्यादा बढ़ा था। तो ओवरऑल देखें तो एमपीआई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए एमपीआई पे। एमपीआई ऑलमोस्ट क्या था, उतना ही था, स्टैगनेंट रहा। ठीक, तो इस इंडिकेटर के हिसाब से एमपीआई क्या रहा, स्टैगनेंट रहा। As state level expenditure suggest a decline in educational expenditure, a rise in MPI is likely. ठीक है, नेक्स्ट क्या था, if the share of the member of parliament with criminal cases in total state MPs exceeded 20% the higher was the MPI. Next इन लोगों ने क्या लिया इंडिकेटर कि जो एमपीज़ हैं उनका क्रिमिनल केसेस अगर बहुत ज़्यादा हैं, 20% ऐसे एमपी हैं जिनके ऊपर क्रिमिनल चार्जेस हैं, तो वहाँ उन स्टेट का एमपीआई बहुत ज़्यादा होता है। मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा होता है, ये इन्होंने एस्टिमेट किया हुआ है। तो एमपीआई अगर देखें हम तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है पिछले कुछ सालों में। ऐसा क्यों है? क्योंकि 2019 के इलेक्शन की बात करें तो 43% एमपी ऐसे हैं जिनके ऊपर क्रिमिनल चार्जेस हैं। 14 में कितने थे? 34%। उससे पहले कितने थे 2014 में? 30%। तो 30% से 43% तक पहुंच चुका है क्या एमपी का percent, MP number of MPs जो क्रिमिनल चार्जेस जिन पे लगाए गए हैं। तो ओवरऑल एमपीआई क्या हुआ है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा हुआ है। ठीक है, ये क्या किया गया है, एस्टिमेट किया गया है इनके द्वारा। If we go by our estimate of MPI, the reduction between 2015 and 2019 is considerably lower than the official estimate, 4.7 points compared with 9.89 points. इन लोगों ने सिमिलर एस्टिमेट किया है यही सारी चीज़ों को लेकर के, ये इनके इंडिकेटर थे और उस हिसाब से इनके इंडिकेटर से एमपीआई जो आया है वो कितना है, 4.7% आया है, ना कि 9.89% जितना सरकार ने एस्टिमेट किया है। इसलिए इन लोग क्या कह रहे हैं कि ये ओवर एस्टिमेशन है, ये नंबर, इतने लोग गरीबी से बाहर नहीं आए हैं जो एनडीए कह रही है। एनडीए मतलब जो सरकार है इस समय, एक होती है यूपीए और दूसरा होता है कोलिशन एनडीए। जो बीजेपी लेड कोलिशन है उसे क्या कहते हैं, एनडीए गवर्नमेंट। ठीक है, तो ये जो एनडीए सीना ठोक ठोक के कह रही है कि हमारे समय में इतने सारे अचीवमेंट हमने किए हैं, वो ओवर एस्टिमेशन है, यहाँ पर यही वाली चीज़ें लिखी गई है। ठीक, होपफुली ये आर्टिकल आपको समझ में आ गया होगा।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है the role of special inquiry committees of parliament. यह आर्टिकल thehindu में आया है। जी एस टू मेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, पॉलिटी के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्री के पर्सपेक्टिव से ethics committee oblique privileges committee, ये दोनों चीज़ें आपको पूछी जा सकती, दोनों अलग-अलग हैं और दोनों आपको प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है पी पर्सपेक्टिव से ये आर्टिकल भी। बेसिकली आर्टिकल में किसकी बात कर रहे हैं हम, एमपी, टीएमसी एमपी महुआ मोइत्रा की। उनके ऊपर रिसेंटली काफ़ी सारे एक्यूजेशन लगे हैं, उनसे रिलेटेड जो कंट्रोवर्सी हुई है उसके बारे में बात करेंगे। क्या हुआ है स्टोरी सो फार देख लेते हैं। The ethics committee of Lok Sabha is believed to have recommended the expulsion of TMC member of parliament Mahua Moitra from Lok Sabha for her unethical conduct and breach of privileges. जो एथिक्स कमेटी है लोकसभा की, वो उन्होंने रिकमेंडेशन क्या दी है एक्सपल्शन की, किसके, महुआ मोइत्रा के, जो कि टीएमसी की एमपी हैं। टीएमसी से, टीएमसी बेसिकली जो पार्टी है तृणमूल कांग्रेस, वो उससे वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं और उनको क्या किया जा रहा है, एक्सपेल किया जा रहा है, काय से, एमपी से। ठीक है, किस लिए किया जा रहा है, for her unethical conduct and breach of privileges. उनके ऊपर क्या एक्यूजेशन लगे थे, she accused of asking question to target a business house at the behest of businessman in exchange for cash. ठीक है, तो बेसिकली अदानी को वो टारगेट कर रही थी दूसरे बिजनेसमैन से पैसे लेकर। ठीक है, वो सवाल पूछा करती थी अदानी के ऊपर, उसके लिए वो दूसरे बिजनेसमैन से कैश ले रही थी। ठीक है, तो कैश फॉर क्यूरी इस तरह का स्कैंडल 2005 में ऑलरेडी हुआ है, उसी तरह का ये केस है, करप्शन का केस है और ये जो है इसके एक्यूजेशन उन पे लगाए गए थे। और अब ये बिलीव किया जा रहा है कि जो एथिक्स कमेटी है उन्होंने रिकमेंड क्या किया है कि इन्हें एक्सपेल कर देना चाहिए। What is the role of ethics committee? सबसे पहले तो एथिक्स कमेटी लोकसभा में कब कॉन्स्टिट्यूट की थी, 2000 में, 2000 में। राज्यसभा में कब की गई थी ये आप लोग डिसाइड करेंगे, वन नाइनटीन नाइन्टी लास्ट आप बताइएगा। ठीक है, एक बार सर्च करिएगा, मेरे हिसाब से 7 होना चाहिए, आप लोग देख लीजिए। ठीक है, तो राज्यसभा और लोकसभा दोनों में एथिक्स कमेटी है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। कब कॉन्स्टिट्यूट हुई थी लोकसभा में, 2000 में। To oversee the moral and ethical conduct of member and examine cases of unethical conduct refer to it. ठीक है, क्या देखते हैं लोगों का एथिकल, जो एम पीज़ हैं उनका एथिकल कंडक्ट क्या किया जाता है, एग्जामाइन किया जाता है। अगर किसी का अनएथिकल कंडक्ट है तो वो सारे केसेस भी इनको रिफर किए जाते हैं। The committee examine complaint filed against member of the house by other members, outsider, outsider through a member और रिफर्ड बाय द स्पीकर। ठीक है, तो कौन-कौन कंप्लेंट कर सकता है एम पीज़ के अगेंस्ट में उनके अनएथिकल कंडक्ट के लिए, जो भी एम पीज़ हैं, है ना, साथ वाले, या फिर बाहर का आदमी किसी और एमपी के थ्रू भी करवा सकता है, ठीक है, एक्यूजेशन लगवा सकता है और बोल सकता है कि इनके अनएथिकल कंडक्ट पे जांच की जाए, या फिर अगर स्पीकर कहता है तो फिर एथिक्स कमेटी ये सारी जांचें करती है। The committee makes a prima facie inquiry before deciding to examine a complaint and presents its report to speaker who place it before the house of for consideration. ठीक है, तो बराबर एथिक्स कमेटी क्या करती है, सारे चीज़ें एविडेंस वगैरह इकट्ठे करती है, जो भी उनके पास एविडेंस होते हैं वो इकट्ठा करने के बाद एक रिपोर्ट तैयार की जाती है, रिपोर्ट स्पीकर को भेजी जाती है, वो स्पीकर उस रिपोर्ट को हाउस में प्रेजेंट करते हैं। It must be noted that the term unethical is not defined. ठीक है, अनएथिकल या एथिकल चीज़ें डिफाइंड नहीं है, जो भी डिसीज़न लिया जाता है कमेटी के द्वारा वो ऑलमोस्ट फाइनल रहता है। ठीक है, it is left to the committee to decide whether any act is unethical और नॉट। ठीक है, 2007 में an MP accompanying his close female companion impersonating her as his wife was considered unethical. ठीक है, 2007 में एक एमपी जिनके साथ में उन, एक और महिला एमपी थी, उनको उन्होंने अपनी वाइफ ऐसे करके इंट्रोड्यूस किया होगा, तो उस कंडक्ट को अनएथिकल कंडक्ट माना गया था। उन्हें 30 सिटिंग से जो है हाउस की सस्पेंड कर दिया गया था एथिकल कमेटी की रिकमेंडेशन के बाद। ठीक है, अब बात करते हैं व्हाट आर प्रिविलेजेस कमेटी. ये एथिकल एथिक्स कमेटी हो गई, दूसरी है प्रिविलेज कमेटी। ये सारी चीज़ें प्री, प्री के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। जो प्रिविलेज कमेटी होती है और स्पेशल इंक्वायरी कमेटी होती है वो क्या एग्जामाइन करती है, कुछ serious accusation against the member. In 1951, a special committee found a member guilty of promoting a business interest by putting question in return for financial benefit. It was again a special committee that inquired into the cash for query scam of 2005 where 10 MPs of Lok Sabha were recommended for expulsion. ठीक है, इसी तरह के कैश फॉर क्वेरी जो स्कैम था उसकी भी जांच किसने की थी, जो पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस कमेटी है उनके द्वारा ये जांच की गई थी। ये प्रिविलेज क्या है, बेसिकली ये ब्रीच ऑफ प्रिविलेज है हाउस का, हाउस की डिग्निटी का क्या है, ये हनन है, इसलिए ये कमेटी जो है सख्त से सख्त जो है क्या देती है, पनिशमेंट दे सकती है। अब बात करते हैं एक्सपल्शन कॉन्स्टिट्यूशनल है या नहीं। यहाँ से मेंस वाला एस्पेक्ट शुरू होता है, अभी तक के प्री वाला चल रहा था, अब मेंस एस्पेक्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक, the art constitution under article 101 list down the ground for vacation of a seat by an MP. It includes voluntary resignation. ठीक है, तो सबसे पहले तो 101 आर्टिकल में है कि किस कारण से वैकेंसी हो सकती है एमपी की। पहला तो वो खुद ही रेजिग्नेशन कर दे, दूसरा उन्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए, या फिर continuous absence from house for the next 60 sittings. अगर 60 सिटिंग तक वो हाउस में नहीं आते हैं तो भी उन्हें मान लिया जाएगा कि उनकी जो सीट है वो वैकेंट हो गई है। Expulsion is not explicitly mention in constitution, ये आपको याद रखना है।
ये प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है। एक्सपल्शन वर्ड कहीं पर भी कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है। However Supreme Court has provided conflicting judgement. Supreme Court ने कन्फ्लिक्टेड जजमेंट दिए हैं, मतलब पहले जजमेंट में कुछ और दिया है, बाद के जजमेंट में कुछ और दिया है। In Raja Rampal versus honourable speaker it upheld the power of parliament to expel its member for breach of privilege by interpreting 101 to include expulsion as a ground. तो Raja Rampal versus honourable speaker case में उन्होंने माना कि पार्लियामेंट जो है एक्सपेल कर सकती है अपने, अ, जो भी एमपी होंगे उनको, किस लिए एक्सपेल कर सकती है, ब्रीच ऑफ प्रिविलेज के कारण एक्सपेल कर सकती है। और 101 में क्या इंक्लूड कर लिया गया, उसमें इंक्लूड किया expulsion as a ground. But in Amarinder Singh versus special committee Punjab Vidhan Sabha 2010 में Supreme Court held expulsion by state assembly as unconstitutional. ठीक है, 2010 वाले केस में स्टेट असेंबली के द्वारा जो एक्सपल्शन किया गया उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल माना गया, ऊपर कॉन्स्टिट्यूशन नीचे unconstitutional. It held that such scenarios would frustrate the objective of parliamentary democracy. ऐसे सिनेरियोज पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के लिए सेफ नहीं है। अब बात नेक्स्ट है how to reconcile privileges of house and democratic representation, है ना, दोनों को कैसे बचाया जा सके, प्रिविलेज ऑफ हाउस भी जो है ब्रीच ना हो और दूसरा डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेशन भी ख़त्म ना हो। कैसे डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेशन ख़त्म हो रहा है, जब आप एक्सपेल कर देते हो तो जब तक कि बाय लॉ बाय इलेक्शन या फिर दोबारा से इलेक्शन नहीं होते वो सीट भरती नहीं है, तो वहाँ के लोग जो एमपी चुने हुए हैं, ठीक है, वो उनका काम नहीं कर सकता, तो कुछ लोगों को डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेशन से आप वंचित कर रहे हो एमपी को एक्सपेल करके परमानेंटली। ठीक है, तो यहाँ पर क्या कर रहा है, दोनों ऐसे इश्यूज़ को, जो दोनों ही कन्फ्लिक्टिंग इश्यूज़ हैं उसको कैसे रिकनसाइल किया जा सके उसका यहाँ पर बातचीत की गई और काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट, है ना, नोट्स बनाने लायक है पॉइंट। क्या है, the allegation of cash for query against Mahua Moitra are serious in nature. However can expulsion for such an action be viewed as disproportionate punishment? Further the citizen of the constituency would be left without a representative till next election और बाय इलेक्शन। ठीक है, जो अभी मैंने बातचीत की वही यहाँ पर अंग्रेजी में लिखा हुआ है। ठीक, कि जो एक्सपल्शन है क्या वो डिसप्रपोर्शनेट है, हालाँकि जो उन पे एक्यूजेशन लगे हैं वो काफ़ी ज़्यादा सीरियस है ना, कैश फॉर क्यूरी काफ़ी बड़ा जो है स्कैंडल है, और अगर ये साबित होता है तो उन्हें एक्सपेल करना चाहिए मेरे हिसाब से तो। ठीक, तो बेसिकली ये यहाँ क्या कह रहा है कि एक्सपल्शन किया जाना चाहिए या फिर वो बहुत ज़्यादा डिसप्रोपोर्शनेट है, बहुत बड़ी पनिशमेंट है, क्योंकि उसके कारण जो लोग हैं वो वंचित हो जाएँगे रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी से जहाँ से वो चुन के आई हैं। It is important to preserve the dignity and privilege of the house. ठीक है, तो प्रिविलेज और डिग्निटी मेंटेन करना भी तो ज़रूरी है, अगर हम एक्सपेल नहीं करेंगे तो हाउस की डिग्निटी कैसे मेंटेन रहेगी। So it is equally imperative if not more in modern democracy to ensure that democratic representation is not prejudiced for political reason. ठीक है, लेकिन हमें ये याद रखने की ज़रूरत है कि सिर्फ पॉलिटिकल रीज़न के कारण जो है ये जो डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेशन है वो लोगों का नहीं जाना चाहिए। अगर वो एक्सपेल होती हैं, जब तक कि वो साबित नहीं हो जाता तब तक कि उन्हें एक्सपेल नहीं करना चाहिए। यहाँ ये बात की जा रही है। क्यों, क्यों ऐसी बात की जा रही है? क्योंकि जो पार्लियामेंट्री कमेटी है वो जितना भी जांच करती है वो जुडिशियल प्रोसीडिंग तो है नहीं, उसमें इंडियन एविडेंस एक्ट तो लगता नहीं है, है ना, उस तरीके के एविडेंस इकट्ठे भी नहीं किए जाते। तो बेसिकली उन लोग ऐसी प्राइमा फेसी देखते हैं कि क्या इनने किया हो सकता है, अगर ऐसा लगता है कि किया है या फिर चांसेस हाई हैं तो उन्हें वो एक्सपेल कर देते हैं। इस चांसेस हाई के चक्कर में आप डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेशन नहीं छीन सकते लोगों का। तो यहाँ पर इन्होंने क्या कहा है, सजेशन दिया है कि it would be prudent to set up a fast track court to conduct trial for such cases in time bound manner से 60 डेज। ठीक है, फास्ट ट्रैक कोर्ट जो है स्टैब्लिश करने की ज़रूरत है। जितने भी इस तरह के इश्यूज होते हैं 60 दिन में अगर ये इश्यूज़ को रिजॉल्व कर देते हैं फास्ट ट्रैक कोर्ट, और अगर ऐसा पाया जाता है कि महुआ मोइत्रा जो है जो चार्जेस उन पे लगे हैं वो सही है, तो उनको तुरंत के तुरंत डिसक्वालीफाई कर देना चाहिए under the R P act 1951। Otherwise उनको continue as a member of house रहने देना चाहिए। ठीक है, तो फास्ट ट्रैक कोर्ट लगाने की यहाँ पर स्टैब्लिश करने की बातचीत यहाँ पर की जा रही है। ये सॉल्यूशन है, ठीक, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट सॉल्यूशन है, इसको प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिए। ठीक, ये हमारा पूरा आर्टिकल था, होपफुली आपको सारी चीज़ें इसमें समझ में आ। हमारा आज का लास्ट आर्टिकल है Chandrayaan 3 propulsion module retraces steps to earth orbit, why it matters. ये आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में आया है, जी एस थ्री मेन्स के पर्सपेक्टिव से, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चंद्रयान पे लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, प्री पर्सपेक्टिव से ये आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चंद्रयान के 3 के ऊपर अभी प्रीलिम्स में को, कोई भी क्वेश्चन नहीं आया है, बहुत ज़्यादा चांसेस है 2024 में आने के, और इस आर्टिकल से आने की संभावनाएं ज़्यादा हैं। क्यों हैं? क्योंकि प्रोपोर्शन मॉड्यूल जो कि मून की ऑर्बिट में था वो वापस अर्थ की ऑर्बिट में रिटर्न आ चुका है। और इसके साथ साथ हम शेप एक्सपेरिमेंट की बात करेंगे, ये भी आपको प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये आर्टिकल प्री पर्सपेक्टिव से मुझे काफ़ी ज़्यादा लग रहा है कि डायरेक्ट क्वेश्चन आपको चंद्रयान 3 से ना पूछते हुए आपको प्रपोर्शन मॉड्यूल्स के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है कि वो मून ऑर्बिट से अर्थ ऑर्बिट में किस तरीके से आया, शेप जो एक्सपेरिमेंट है वो क्या है, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको सवाल आ सकते हैं। शुरू करते हैं article. Scientist have brought the propulsion module of Chandrayaan 3 mission which took the Vikram lander to within 100 kilometre of moon before it detach and made the historic soft landing on August 23 back into the earth orbit. ठीक, तो सबसे पहले चंद्रयान 3 की बात कर लेते हैं। चंद्रयान 3 में क्या कह रहे हैं, ये जो प्रपोर्शन मॉड्यूल है वो सबसे ऊपर था, उसके पहले रॉकेट होंगे, उसमें कुछ बूस्टर लगे होंगे, ठीक है। हमने थ्रस्ट दिया, इससे ये रॉकेट ऊपर गया, एक एक करके सारे कंपोनेंट डिटैच होते चले गए। लास्ट में क्या बचा आखिरी में? सिर्फ प्रपोर्शन मॉड्यूल। प्रपोर्शन मॉड्यूल में क्या था? लैंडर मॉड्यूल। लैंडर मॉड्यूल क्या हुआ? डिटैच हो गया। कब कब डिटैच हुआ? जब मून से 100 किलोमीटर की दूरी पे था तब लैंडर मॉड्यूल को डिटैच किया गया और फिर वो 100 किलोमीटर से नीचे आके सॉफ्ट लैंडिंग किया। कौन? लैंडर मॉड्यूल। किससे डिटैच हुआ था? प्रपोर्शन मॉड्यूल से, ठीक है। ये चंद्रयान थ्री का मिशन था। अब क्या हुआ है, जो प्रपोर्शन मॉड्यूल है चंद्रयान टू में एज अ ऑर्बिटर काम कर रहा था, ठीक है। तो चंद्रयान टू में ऑर्बिटर हम ऑलरेडी भेज चुके हैं जो कि ऑर्बिट कर रहा है मून के आजू बाजू रिवॉल्व कर रहा है और ऑर्बिटर में है, ठीक है। वो सारी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी दे रहा है, तो अननेसेसरली हमें दोबारा से एक और सैटेलाइट भेजने की ज़रूरत नहीं है मून के लिए जो कि ऑर्बिट करे, है ना। तो हमारा जो पीएम है, जो प्रपोर्शन मॉड्यूल है, उसको हमने क्या किया, वापस बुला लिया। मून की ऑर्बिट पे था, उसे दोबारा से अर्थ की ऑर्बिट में वापस बुला लिया है और ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है, ठीक है। ये जो प्रपोर्शन मॉड्यूल है ये अपना काम करके वापस अर्थ की ऑर्बिट में आ चुका है और अगर ये चीज़ हो चुकी है इसका मतलब ये आने वाले फ्यूचर में इसे लैंडिंग भी करा सकते हैं। इसका मतलब अगर हम एक चीज़ मून तक भेज के उसे वापस अर्थ ला रहे हैं, इसका मतलब हम सैंपल भी कलेक्ट कर सकते हैं। किससे? मून से। और अगर हम सैंपल कलेक्ट कर सकते हैं तो हमारी स्टडी के लिए कितना फ़ायदा होगा, है ना। लाइफ ढूंढने के लिए कितना बड़ा फ़ायदा हो सकता है, यूनिवर्स के बारे में जानने के लिए हम बहुत कुछ कर सकते हैं अगर मून से सैंपल वापस ला पाए तो, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें क्या होगी, बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा किसके लिए, इसरो के लिए। होपफुली आपको ये प्रपोर्शन मॉड्यूल समझ में आ गया होगा। अब <coughs> ये रिटर्न हुआ है, रिटर्न के साथ अब चूँकि पीएम मॉड्यूल का कोई और रोल नहीं था क्योंकि इसमें ऑर्बिटर सैटेलाइट नहीं है, है ना, इसे रोटेट रिवॉल्व नहीं होना है आजू बाजू उनके, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं भेजना है, इसका कोई एक्स्ट्रा काम नहीं था। तो इसरो ने क्या किया, इसरो ने इसमें एक और पेलोड, एक और इंस्ट्रूमेंट डाल के भेजा। प्रपोर्शन मॉड्यूल में लैंडर मॉड्यूल के अलावा एक और इंस्ट्रूमेंट था जिसका नाम था शेप। शेप का फुल फॉर्म क्या है? Spectro polarimetry habitable planet earth, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म होगा। An experimental payload to look back at Earth and study the signature that makes it more habitable so as to identify habitable exoplanet, ठीक। तो यहाँ क्या बात की जा रही है, प्रोपोर्शन मॉड्यूल में क्या था, एक तो लैंडर मॉड्यूल था, दूसरा एक इंस्ट्रूमेंट डाल के रखे थे इन लोगों ने पेलोड में, उसका नाम था शेप। जब पीएम वापस अर्थ ऑर्बिट में आएगा तो एक्सपेरिमेंटल जो इंस्ट्रूमेंट है शेप, उसका इस्तेमाल किया जाएगा। शेप का इस्तेमाल किस चीज़ के लिए किया जा रहा है? स्टडी करने के लिए किया जा रहा है। वो सारे साइन और सिग्नेचर देखे जाएंगे इसके द्वारा जो अर्थ को हैबिटेबल बना रहा है, और फिर वही सारे साइन और सिग्नेचर दूसरे एक्सोप्लैनेट में देखेंगे ताकि ऐसे एक्सोप्लैनेट को फाइंड आउट, फाइंड किया जा सके जहां पर अर्थ जैसे हालात हों और उसे क्या फ्यूचर में हो सकता है कि वो भी हैबिटेबल बन सके। ठीक है, तो ये शेप का क्या था, ऑब्जेक्टिव था शेप एक्सपेरिमेंट का। तो बेसिकली इसरो ने क्या किया है, जो प्रपोर्शन मॉड्यूल था उसको भेजा, क्योंकि उसे ऑर्बिटर की तरह यूज़ नहीं कर सकते थे इसलिए उसको वापस रिटर्न अर्थ ऑर्बिट में लाया। उसमें एक और शेप इंस्ट्रूमेंट डाला गया और वो शेप इंस्ट्रूमेंट वापस जब अर्थ ऑर्बिट में आया है तो अर्थ की स्टडी कर रहा है और वो सारे सिग्नेचर फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहा है, उनकी स्टडी करने की कोशिश कर रहा है जो बेसिकली अर्थ को हैबिटेबल बनाते हैं। और उसके साथ साथ कौन से ऐसे सिग्नेचर्स होंगे जो एक्सोप्लैनेट को हैबिटेबल बनाएंगे, वो सारी चीज़ों को भी फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, तो ये बहुत बड़ा जो है क्या है, अचीवमेंट है किसका, इसरो का। आपको यूपीएससी प्री के पर्सपेक्टिव से शेप के बारे में पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये शेप। ठीक है, शेप एक्सपेरिमेंटल पेलोड के बारे में अच्छे से पढ़ना ज़रूरी है। और इसका यूज़ कब किया जाएगा, पहले एलएम को हमने भेजा, फिर वापस आया अर्थ में और अब यहाँ पर शेप एक्सपेरिमेंट कर रहा है। ठीक है, शेप फाइनली पूरा राउंड घूम फिर के आने के बाद जो है अपना काम कर रहा है। होपफुली आपको ये आर्टिकल समझ में आ गया होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से। ठीक है, एक बार आप रीड बस कर लीजिएगा, बाकी कंसेप्ट यही है। Thank you, enjoy your day.